एक धनराशि को ए बी सी डी के बीच चार अनुपात पाँच अनुपात सात अनुपात ग्यारह के अनुपात में बांटा जाता है। यदि सी का भाग, सी का हिस्सा तेरह सौ इक्यावन है तो ए और डी के भागों की कुल धनराशि ज्ञात करना है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सी का हिस्सा सात है तो सी का अगर हिस्सा सात है तो सात ratio बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पे? तेरह सौ इक्यावन। सात ratio अगर तेरह सौ इक्यावन के बराबर है तो एक ratio कितना हो जाएगा बेटा? सात एक कम सात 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 नौ तिरसठ, सात एक इक्कीस। एक ratio हो गया वन नाइन्टी थ्री के। अब आपसे पूछा है ए और डी, ध्यान से देखें कुल धनराशि, कुल मतलब जोड़ना। ए और डी को अगर हम जोड़ेंगे तो चार और ग्यारह को जोड़ेंगे, चार ग्यारह होता है पंद्रह, तो पंद्रह ratio बराबर हो जाएगा पंद्रह इंटू एक सौ तिरानबे, ठीक है। पंद्रह ते पैंतालीस, पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस, थर्टी नाइन, और पंद्रह कम पंद्रह और पंद्रह तेरह कितना हो जाएगा अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। तो अट्ठाईस सौ पंचानवे is the right answer. Which one? Option B is correct.